है वाट साथ गाईज के सो आई हॉप कि सारे के सारे मज़ें में होंगे भाई आमिर खान की मूवी रिलीज हो रही है लाल सिंग चड्धा उसका जबरदस तरीके का बाइकोट चल रहा है और आपको पता है ने ना बहुत सारे रिजन से करीना कपूर का वो स्टेट मेंट आमि हिंदु धर्म बहुत लोगों का वाह को पता है इसले पांच छो उड़ोर कर रहे हैं उसे बहुत लोग में कमेंड्स कर रहे हैं मुझे मेल्स कर रहे हैं उसके बाद मुझे कल इंस्टाग्राम पर लोगों ने पुछा कि भाई यह जो मूवी आप लाल सिंग चड़ा को इतना सपोर्ट कर रहे हो क्यों कर रहे हो पहली बात और दूसरी बात कि भाई आगर उस बंदे ने मेरे को ऐसा सवाल पुछा था एंड इसने नहीं बहुत लोगों ने पुछा है कि भाई जिस तरीके से हिंदू धरम का मज़ा कुड़ाया गया यह कहां तक सही है क्या हम जो लोग है जिनकी फिलिंग्स की वाट लगी है उसका क्या कोई मतलब कोई वेल्यू ही नहीं तो क्या हम इतना यह नहीं कर सकते हैं किसी मुई को अगर आप है ना एक्चुली आपके साथ एसा हो आपके धरम के साथ या आपके फिलिंग के साथ कोई खेले तो क्या आप बाइकोट नहीं करोगे उसको देखो पहली बात तुम एक चीज़ आपको बताता हूँ आई होप कि आप लोग समझोंगे मैं केना क्या चा रहा चाहि कि रिलीज होई थी ना तब भी इस मुवी का पाइकोट हुआ ने वहाँ पे देखा है तो यह ठी मूग का आज ही बाइकोट कर रहो हैं इस मूवी का बाइकोट बहुत टाइम से चला रहा है तो भाई पहली बात तो बहुत टाइम हो गया उस चीज़ को तो भाई मेरा मानना ऐसा है कि जो एक बाता मुझसे पुछते हो गलत है यह चीज़ आप देखो आप देखो जिस तरीके से आप दरगा होती है उसका ले लो फिर उसके बाद जो सीख लोगों का या फिर आप जो इसाई लोग मानते हैं जिसको वहाँ पले लो जिस तरीके से दारू लेके गुस्ते है आमिर खान मिन्स के बहुत से चीज़े एसी थी कि बाई जिससे आपको तकलिफ हो सकती है पीके मुवी में सिर्फ वो नहीं था मतलब पुरी के पुरी मुई कॉन्ट्रोवर्सी से भरी हुई थी ठीक है अब मेरा कहने का मतलब यह है कि महाँ पर जो आमिर खान ने किया जिसकी भी फिलिंग्स को ठेस पहुची है जो भी इसके खिलाफ है जो भी भाई बाई कोट कर रहे है पीके मुवी का वो अपनी जगा पे सही है एड में इस चीज़ को मानता हुआ एसी मुवी बननी करना चाहिए मैं भी मानता हूं आपको आवाज उठानी चाहिए यह आपका हक है बट जब आवाज उठानी थी ना वो टाइम काफी पीछे चुड़ गया है एंड़ पीके मुवी के बाद अल्रेडी आमिर खान ने मुवी कर रखी है और उस मुवी को काफी टाइम हो गया ह तो अब इतनी पुरानी मुवी को लेखे अब नए है आब इतने टाइम के बाद किसी और मुवी को बाइकोट करना इस चीज़ के मैं थोड़ा सा खिला फूँ ठीक है पहली बाद तो आप इस चीज़ को समझो एंड़ मैं दूसरी बात पर आता हूं देखो एक्टर क्या हो जो प्लीज यह मैं बहुत ही अंदर की बात बता आप लोगों को आई होप आप लोग समझो गया देखो आमिर खान एक एक्टर है एंड एक्टर का काम होता है कि बाई डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स जो होते है वो जो बोलते हैं इस साब की एक्टिंग करना ठीक है को डायरेक्ट किया जिसने इस मुवी को प्रोड्यूस किया है तो भाई मुझे समझ नहीं आता कि बाई कोई एक ट्विट कोई एक भी मेसेच या फिर कोई एक बंदे की दीमाद में यह चीज़ क्यों नहीं आती है कि आमिर खान की अलावा और भी केरेक्टर इस मोवी में थे एंड उसके बाद और भी भाई जिसने मुवी को डायेट किया है जिसने बनाया जिसने प्रोड्यूस किया है उसके बारे में क्यों नहीं चलता सिर्फ आमिर खान के ओपर ही तलवार क्यों मेरे को एक बात समझ नहीं आती है जबकि मेरे हिसाब से मतलब जिसने सबसे कम जो गुणा किया है ना पीक के बनाए वो तो आमिर खान ही क्यूं भाई लगा इसने सirable के लिए जिसने एसी बनाने का सउच इसंञा है उसका व्त्विड भी उसके नाम पर क्यों आ आता मेरे कुरों इस चीज का समझ नहीं आत जिस हिसाब से उसको बोला गया, उस हिसाब से उसने काम किया है, बड़ इसके पीछे जो mindset है, उसका बाइकोट क्यों नहीं होता, एंड दिखो बहुत टाइम हो गया है, पीके मुवी को आने को, एंड मैं आदे को एक बात बोलके आप लोगों को बात खतम करना चाता हूँ, म अब मैं एक और बात आपको बताता हूँ, देखो, आप एक मुवी को लेखे, इससे सूपर स्टार को ट्रोल नहीं कर सकते, जिसने भाई, डर्जोन मुवी हमको ऐसी दिया ना, जिसको हम भूल नहीं सकते, तारे जमी पर याद करो, जो एक्जांपल, वो मुवी के साथ किया, दंगल, आप दंगल को याद करो, मतलब आमिर खान ने इतनी मुवी जैसी दिया ना, जो एक्जांपल सेट किये है, जो लोगों को सीख दिये ना, उन सब चीजों को भूल के आप सिर्पीके के पड़े रहोगे, तो भाई, यह कहां तक का इनसाफ है, उनका वो भाई जीज तरीके से उसमें धरम का मज़ा कोड़ाया जाता है, तो भाई, उस हिसाफ से लोग भी सही है, मतलब डबल बाते होती है, ठीके, कोई उसको अच्छा भी बोलेगा, कोई उसको बुरा भी बोलेगा, बट जीज तरीके का एक्जांपल वहाँ पर सेट गया, आमिर खान को एसी मुवी बनाए, जिससे आपकी भावना को ठेस पहुचे, जिससे आपको लगे कि इस से हमारा मसा खुडाया गया, हमारे धरम का मजा खुडाया गया, फिर आप वाई कोड करो, मैं खुद आपका साथ दूँगा, मैं आपके साथ हूँ, बर लाल सिंग चढठा में ऐ यही रिजन है आमीर खान आमारे इंडिया के लिए इंडिया ओ्ष्पी मुवी बहुत पीछे चुट गही तो उस वजह से लेकि में इस तो कौन था किसने सोची थी आप लोग खुद देखो इसको में किसी का नाम लेकि उसको ट्रोल नहीं करना चाहता आप लोग समझदा रहा आप लोग समझो कि मैं क्या क्या ना चाहरा हूं तो लाइक करो कमेंट करो चैनल को सब्सक्राइब कर दो मिलते नेक्स वडियो मदब थक्के लिए गुडबाइ टाटाएं लव यू